गुड मॉर्णिंग बच्चों सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्णिंग है आशा करता हूँ आप सब लोगों का जो क्रैश कोस का रिविजिन है वो बहुत बढ़िया चल रहा होगा इमानदारी से आप मेहनत कर रहे होंगे और बढ़िया तरीके से चीजों को पड़ रहे हो ठीके बच्चों चलो आजाओ जै प्रद्योगी की की बात कर रहे थे अपन और कल अपनने क्या देख लिया था पूनर योजग कोशिकाओं का चयन है ना पूनर योजग कोशिकाओं के चयन में अपनने कौन सी जीन्स का प्रयोग किया था बच्चों चैनात्मक चिननक जीन का प्रयोग किया था और चैनात्मक चिननक जीन के साथ कौन सी प्रक्रिया अपन ने यूज की थी चैनात्मक चिननक जीन के साथ साथ निवेशन निश्क्रियन है ना निवेशन निश्क्रियन के मार्धियम से अपन ने पूरनर योजग कोशिकाओं का चैन किया था कल question भी देखा था last में अपन ने अब मैंने आप से कल क्या कहा था कि एक तो अपन ने प्रती जैवी की प्रती रोधग जीन को चैनातमक चिननक जीन के रूप में प्रयूक किया था किया था बिल्कुल सभी को बहुत गूड माध्यम में अलग अपन ने एक समवर्धन माध्यम बनाया था और टेटरा साइकलीन का अलग समवर्धन माध्यम बनाया था तो यदि आपको आसान आप चाते हो कि एक ही समवर्धन माध्यम से पता चल जाए कि कौन सी पूर्णर योजग कोशिकाएं हैं और कौन सी पूर्णर योजग कोशिकाएं नहीं हैं तो अपन दूसरी चैनातमक जीन का इस्तेमाल करेंगे जिसे क्या कहते हैं आलफा या देट सही करवा दी यार मैंने कई और ये गल्ती नहीं कर दी हो बिल्कुल सही बच्चों धन्यवाद भई बोड पर आप लोग बहुत ध्यान दे रहे हो आज देट है चार जूम ठीके बच्चों चलो ध्यान दे भई बहुत बहुत धन्यवाद सबको अब सुन लो भई चैनात्मक जीन ले रहा हूं में अलफा या बीटा गैलेक्टोसाइडेस जीन को अपन किसके रूप में ले रहे हैं चैनात्मक चिन्नक जीन के रूप में है ना अपन कौन सी जीन ले रहे हैं चैनात्मक चिन्नक जीन और इसमें अपन पता कैसे करेंगे बच्चों रंग के आधार पर चयन करेंगे कौनसी पूनर योजग कोशिकाए हैं कौनसी अपूनर योजग कोशिकाए हैं ठीक है ध्यान से सुन लेना सिंपल फ्लो चार्ट से बता रहा हूँ बहुत आसान हो जाएगा भई देखो अपने पास अपकुल मिलाकर दो ही संभावनाए है दो ही संभावनाए क्या है भई यहाँ पर एक तो मैंने कहा यहाँ पर मैंने ले लिया non-recombinant cells है ना भई क्या ले लिये मैंने आपूनर योजग कोशिकाएं आपूनर योजग कोशिकाएं का मतलब है जिसमें हमारी टारगेट जीन निवेशित नहीं है सही बात non-recombinant कोशिकाओं का मतलब क्या है भई जिसमें टारगेट जीन नहीं पाई जाती सही बात तो जिसमें टारगेट जीन नहीं है टारगेट जीन नहीं है वो कौन सी कोशिकाएं है non-recombinant cells सही बात जिसमें target gene नहीं है तो उसमें innovation निश्क्रियन भी नहीं होगा उसमें क्या नहीं होगा निवेशन निश्क्रियन नहीं होगा सही हाँ बच्चों आज थोड़ा सा time double change था कोमल जी ये हिंदी medium की class है English medium की class आज पहले हो गई ठीके चलो अब non recombinant sales में मैंने आपसे कह दिया target gene नहीं है target gene नहीं है तो निवेशन निश्क्रियन नहीं होगा अब जब निवेशन निश्क्रियन नहीं होगा तो चैनात्मक चिननक gene क्रियाशील होगी क्रियाशील कौन सी gene होगी भई बिलकुल सही alpha या beta galactosidase की जो gene है ये gene क्या हो गई बच्चों क्रियाशील सही बात भई नन recombinant cells की बात हो रही है non recombinant cells में target gene नहीं है target gene नहीं है मतलब निवेशन निश्क्रियन नहीं होगा निवेशन निश्क्रियन नहीं होगा तो कौन सी जीन क्रियाशील रहेगी एलफा या बीटा गैलेक्टोसाइडेस ये क्या करती है एक रंगीन यानि क्रोमोजेनिक अभीकारक क्रोमोजेनिक अभीकारक का क्या करेगी बच्चों उपाप चाहे और उपाप चाहे अगर करेगी तो रंगीन यानि कैसी कॉलोनीज आ जाएंगी बच्चों नीली या ब्लू कॉलोनीज ठीके सुन लो भई अगर आप पूनर योजग कोशिक आए हैं मतलब टार्गेट जीन नहीं है तो टार्गेट जीन का निवेशन नहीं होग टार्गेट जीन का निवेशन नहीं होगा तो चैनात्मक चिननक जीन क्रियाशील होगी तो रंगीन अभीकारक का उपाप चाहे होगा और कैसी कॉलोनीज आ जाएंगी ब्लू कॉलोनीज सही तो दूसरी अवस्था लूँ दूसरी अवस्था मतलब जब पूनर योजग कोशिकाओं है इसका मतलब उसमें टार्गेट जीन है पूनर योजग कोशिकाओं का मतलब ही है कि जिसमें टार्गेट जीन है टार्गेट जीन यदि है तो निवेशन निश्क्रियन होगा बिलकुल सही टार्गेट जीन है तो क्या देखा जाएगा बच्चों निवेशन न निश्क्रियन देखा जाएगा निवेशन निश्क्रियन होगा तो कौन निश्क्रिय हो जाएगी चैनात्मक चिन्नक जीन निश्क्रिय हो जाएगी मतलब आलफा या बीटा गैलेक्टोसाइडेस जो जीन है वो क्या हो गई निश्क्रिय वो निश्क्रिय होगी तो रंगीन अ अब भी कारक का उपापचय नहीं होगा और नहीं होगा तो आपके पास कैसी कॉलोनीज आएंगी वाइट कॉलोनीज ठीक है भई तो मैंने आपको सिंपल टर्म्स में अफ लोचार्ट में बता दिया कि कैसे रंग के आधार पर पूनर योजक और अपूनर योजक कोशिकाओं की पहचान करोगे अगर बलु कॉलोनीज आ रही है जिवानू काद नीली कॉलोनीज आ रही है मतलब कोशिकाओं कौन सी है नॉन रिकॉंबिनेड़ और यह दि वाइट कॉलोनीज आ रही है इसका मतलब कौन Tibetan true है अगर clear है चीज़ तो आप मुझे थम्ण अब करके बता दो आगे चलते हैं अपन ठीक है बई, तो अपन ने चैनात्मक चिन्नक जीन किसे यूज किया बच्चों अलफा या बीटा गैलेक्टोसाइडेस जीन को यूज किया, क्लियर है बच्चों, शिवम जी स्पूलिंग अभी बता रहा हूँ बेटा, अभी अपन पहुचेंगे स्पूलिंग पर भी, मैं बताऊंगा शिवम जी ठीक है तो अपने पूनर योजग कोशिकाओं का चैन कर लिया है, ठीक है बई चलूँ आगे अब देखो बई ठीक है बई ठीक है तो अपने क्या कर लिया बेटा पूनर योजग कोशिकाओं का चैन कर लिया, पूनर योजग कोशिकाओं के चैन में अपने निवेशन निश्क्रियन की प्रक्रिया देखी और चैनात्मक चिननक जीन्स देख लिये चैनात्मक चिननक जीन्स एक antibiotic resistant genes भी देख ली और चैनात्मक चिन्नक genes alpha या beta galactosidase भी देख ली सही चीज अब आओ अब आपने एक बार पूनर योजग कोशिकाओं का चैन कर लिया अब क्या करोगे इन पूनर योजग कोशिकाओं से अधिक मात्रा में protein निकालना है भी अपने पूनर योजग कोशिकाओं में target gene को निवेशित कर चुके हैं पूनर योजग कोशिकाओं का चैन कर चुके हैं अब अपन को क्या करना है अधिक स्तर पर इनसे protein निकालना है तो अधिक स्तर पर इनसे protein निकालने के लिए इनका क्या करना पड़ेगा इनका बड़े स्तर पर समवर्धन करना है क्या करना है भई इनका बड़े स्तर पर समवर्धन करना है और इनका बड़े स्तर पर समवर्धन किन यंत्रों में किया जाता है बायो रियाक्टर्स ठीक है तो ये जो पूनर योजग कोशिकाए है ये जो पूनर योजग कोशिकाएं हैं परपोशी कोशिकाएं उनको बड़े स्तर पर किसमें समवर्दित किया जाएगा बायो रियाक्टर्स अब ये bio reactors का आयतन 100 से 1000 लीटर तक होता है इतने बड़े bio reactors हैं जिसमें हमपन पूनर योजग कोशिकाओं की वृध्धी करवाते हैं और पूनर योजग कोशिकाओं की वृध्धी के लिए उनको क्या देना पड़ेगा? बिलकुल सही, पूनर योजग कोशिकाओं की वृध्धी के लिए उनको oxygen, परियाप्त पोशन, सही तापमान और pH सब देना पड़ेगा, तो आपके पास bio reactors एक ऐसे यंत्र हैं जिसमें हम पूनर योजग पर पोशिकोशिकाओं से को अधिक स्तर पर या बड़े स्तर पर वृध्धी करवाते हैं वृध्धी के लिए उनको क्या-क्या देते हैं? oxygen, पोशन, तापमान, pH सब देते हैं वैसे तो उनमें सब कुछ उपलब्द कराया जाएगा लेकिन फिर भी question आजाता है NEET में सबसे प्रमुक, याद रखना, सबसे प्रमुक कारक जो बायो रियक्टर में उपलब्द करवाया जाएगा वो कौन सा है? oxygen सबसे प्रमुक कारक पूछ लिया जाए तो क्या है? oxygen होगा सबसे मुख्य कारक जो बायो रियक्टर में यूज किया जाता है oxygen इसलिए के NCI-T में line है कि हर बायो रियक्टर की जो बनावट है या design है वो उसी आधार पे निर्धारित होती है कि वो परियाप्त या ज्यादा से ज्यादा oxygen उपलब्द करा सके तो बायो रियक्टर में सबसे मुख्य चीज ही क्या है oxygen की उपलब्धी दो तरह के बायो रियक्टर जैंसी आटी में दे रखे है एक स्टर्ड रियक्टर जिसके भीतर impeller होता है जो घूम के oxygen प्रेड्यूस करता है और दूसरा है sparged जिसमें आपके पास वायू को बाहर से अंदर फूका जाता है तो सबसे प्रमुक कारग याद रखना है oxygen सही बात अब सुनो फिर हमारे पास एक प्रक्रिया आती है ध्यान रखना है अंत में downstream processing कौन सी क्रिया विध्या रही है बच्चों downstream processing सुन लो बहुत आसान है आपने क्या किया पूनर योजग कोशिकाओं का चयन कर लिया पूनर योजग कोशिकाओं को बड़े स्तर पर संवर्धित कर लिया बड़े स्तर पर संवर्धित कहां किया bio reactors bio reactors में oxygen तापमान pH सब भेटर चीज़े उनको portion दे दिया और उसमें जो पूनर योजग कोशिकाएं हैं वो अपनी संख्या में वृध्धी करती गई अब उन पूनर योजग कोशिकाओं से क्या करना है उन पूनर योजग कोशिकाओं से प्रोटीन निकालना है यानि पूनर योजग प्रोटीन निकालना है तो क्या करोगे आप ये जो पूर्णर्योजक कोशिकाएं हैं उनसे प्रोटीन निकालोगे ठीके बेटा पूर्णर्योजक कोशिकाएं वो जिवानु कोशिकाएं जिसमें आपका तार्गेٹ जी निवेशित है कल वाली कلاस में पड़ा था ठीक है तो अब आप क्या करोगे उन पूनर योजग कोशिकाओं से प्रोटीन निकालोगे प्रोटीन का प्रिथक करण करोगे प्रिथक करण के बाद उसका शुद्धी करण करोगे शुद्धी करन के बाद यदि उसमें कोई रुपांतरन करोगे रुपांतरन करने के बाद उसको clinically test करोगे आप परिक्षन करोगे की वो सही कर रहा है काम या नहीं और अन्त में उसका व्यवसाइक अनूप्रयोग करोगे क्या क्या करोगे भाई, देखो आप जो पूनर योजग प्रोटीन है पूनर योजग प्रोटीन का सबसे पहले प्रिथक करन करोगे प्रिथक करन के बाद उसका शुद्धी करन करोगे आवशक्त अनुसार रुपांतरन करोगे क्लिनिकली परिक्षन करोगे और फाइनली उसका व्यवसाइक प्रयोग लोगे यही तो करना है आपको तो वो सारे पद अनुप्रवास अंसादन कहते हैं इसको बिल्कुल साही सुरेश जी धन्यवाद तो क्या क्या कर रहे हैं पूनर योजग प्रोटीन्स जो कोशिकाओं से प्राप्त होगा उसका प्रिथक करन, शुद्धी करन, रुपांतरान, परिक्षन और व्यवसाइक प्रयोग यह सारे किस पद में शामिल होते हैं डाउन स्ट्रीम प्रोसेसिंग में सब किस में काम करते हैं बच्चों downstream processing में काम करेंगे clear तो प्रिथक करन से लेकर है ना प्रिथक करन से लेकर व्यवसाइक अनू प्रयोक तक की प्रक्रियाएं क्या कहलाती है downstream processing ठीक है बई पक्का clear है चीज बच्चों clear है एक बार अंगूटा दिखा दो फिर मैं आगे चलता हूं ठीक है बई अब इधर आ जाओ अब हमारे पास एक टॉपिक आता है यहाँ पर सुन लो आनूवांशिक पदार्थ का प्रिथक करन या isolation ठीक है बई चलो अब एक मिनट ध्यान देंगे अब मान लो आपको मैंने कोई भी एक कोशिका देदी ठीक है कोई भी एक कोशिका देदी मतलब मैंने आपको एक जिवानो कोशिका देदी कवग देदिया पादब की कोशिका देदी या जन्तु कोशिका देदी downstream बताया बेटा भी downstream का मतलब है अनूप्रवाह संसाधन है ना, डाउन सीम प्रोसेसिंग की हिंदी क्या हो गई भई, अनू प्रवाहा संसाधन ठीक, अब आजओ मान लो आपको कोई भी एक कोशिका दे दी जाए और आपसे ये बोला जाए कि इस कोशिका से आपको DNA या आनुवानशिक पदार्थ को प्रिथक करना है है ना, कोई भी कोशिका से ये दी आपको DNA या आनुवानशिक पदार्थ का प्रिथक करना है तो वो तीन पदों के माध्यम से होगा कितने पदों के माध्यम से होगा बच्चों तीन पदों के माध्यम से आओ, देखें तो तो आपके पास तीन पद के द्वारा हम किसी भी कोशिका से DNA या आनुवानशिक पदार्थ को प्रिथक करते हैं कैसे भई सबसे पहला पद सबसे पहला पद तो होगा कोशिका भित्ती का अबघटन है ना सबसे पहले तो अपन क्या पढ़ेंगे बच्चों कोशिका भित्ती का अबघटन यदि किसी भी कोशिका से DNA निकालना है तो सबसे पहले उसका भित्ती का क्या करना पड़ेगा अब घटन कैसे भई अगर पादब कोशिका है तो पादब कोशिका का अब घटन Cellulose और Pectinase के माध्यम से अगर कवक है तो कवक की कोशिका भित्ती काईटिन से बणी होती है कौनिसी यंजाइम? Kytinase जिवाणू की कोशिका भित्ती का अब घटन कौन यंजाइम से होता है बच्चों Laizozyme सही बात तो जिवाणू कोशिका भित्ती को किससे नश्किया जाता है? Lysozome कवक की कोशी का भित्ती को किस से नश किया जाता है काईटीनेज और सेल्यूलेज और पेक्टीनेज से क्या होता है भई पादपो की कोशी का भित्ती ठीक है तो सबसे पहला पत्तो अपने देख लिया क्या है कोशी का भित्ती को अब घटित कर लिया अब जैसे ही आपने कोशिका भित्ती को अभगटेद कर लिया, उस कोशिका के भीतर जैवनू मिलेंगे, क्या-क्या मिलेंगे भई, RNA मिलेगा, प्रोटीन मिलेगा, कार्बोहाइड्रेट्स मिलेंगे, तो वर्मा जी ने लिखा है भई, nucleic acid is a genetic material of all organisms without exception, क्या बात है वर्मा जी दूसरे पद में हम RNA, प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट को हटाएंगे, है ना, कैसे हटाएंगे भई, RNA को हटाने के लिए, अब घटित करने के लिए, RNAs एंजाइम का प्रयोग करते हैं, प्रोटीन को हटाने के लिए, प्रोटीएजेस का, प्रोटीन को अब घटित करने के लिए, सुन लेना, प्रोटीन को अब घटित करने के लिए, प्रोटीएजेस का यूज भी कर सकते हो, या, फिनॉल क्लोरोफॉर्म का यूज भी कर सकते हो, क्योंकि फिनॉल और क्लोरोफ जो है वो proteins को विक्रती करत कर देते हैं तो NCRT में proteases लिखा हुआ है आफ फिनॉल और chloroform से भी protein को हटा सकते हो कार्बो हाइडरेट को हटाने के लिए है ना कार्बो हाइडरेट को हटाने के लिए एक रसाइनिक पदार्थ का यूज किया जाता है CTAB Cetyl Trimethylene Ammonium Bromide इस रसाइन का यूज किसलिए किया जाता है कार्बो हाइडरेट को हटाने के लिए ये NCRT में नहीं दे रखा बट याद रखना है और तीसरी और आखरी पद अब क्या बच गया भई आपने कोशी का भित्ती को तोड़ दिया RNA प्रोटीन कार्बो हाइडरेट को हटा दिया अब क्या कर लेगे अब हमको DNA का अवक्षेपन यानि क्या करना है प्रेसीपीटेशन तो DNA का जब अवक्षेपन करते हो तो किसका प्रयोग करते हो शीत इथेनॉल का आप एक ग्लास रॉड लेते हो ग्लास रॉड को शीत या चिल्ड इथेनॉल में डिप करते हो और DNA उसके उपर घूम जाता है और DNA जब उसके उपर घूम जाता है उसी प्रक्रिया को हम क्या कहते है स्पूलेंग तो DNA का अवक्षेपन किसके माध्यम से हो रहा है चिल्ड इथेनॉल के माध्यम से और उस प्रक्रिया को क्या कहेंगे स्पूलेंग तो हमने आनुवानशिक पदार्थ का प्रिथक करन कर लिया कितने पदों के द्वारा तीन भित्ती का अपगटन RNA प्रोटीन कार्बोहईडरेट DNA का अवक्षेपन पेटा इसका फुल फॉर्म सिताईल ट्राइमिथाईलीन अमोनियम ब्रोमाईड ठीक है भई क्लियर है चीज बिलकुल अब आज अपन किसके बारे में पढ़ते हैं बच्चों चलो आजाओ आज हम पढ़ेंगे अब नेक्स्ट प्रक्रिया पॉली मरेज चेन रियाक्शन किसकी बात करेंगे बच्चों पॉली मरेज चेल रियाक्शन अब पॉली मरेज चेन रियाक्शन जो तक्नीक है वो आपको पता ही है सबको किसने विक्सित की है बच्चों कैरी मुलिस तो PCR की जो बेटा RNAs जो है ना RNAs जो है वो RNA को नश्या अबगटित करती है RNAs एक Nucleases है जो RNA को तोड़ती है ठीक भई तो PCR की तकनीक किसने विक्सित की है भई कैरी मुलिस ने अब क्या-क्या ध्यान है आपको सुन लो पहली चीज़ तो PCR की जो तकनीक है ये एक ऐसी क्रिया विधी है जिसके माध्यम से हम DNA की मात्रा को बढ़ाते हैं है ना DNA की मात्रा बढ़ाना का मतलब है DNA की मात्रा को आवर्धित करते हैं और DNA की मात्रा बढ़ रही है इसका मतलब किसी भी जीन को या किसी भी जीन की हम कई सारी कौपीज बना सकते हैं सही बात तो PCR के माध्यम से क्या ध्यान में रखना है PCR एक ऐसी क्रिया विधी है जिसके माध्यम से हम DNA की मात्रा को आवर्धित का मतलब है क्या करते हैं एम्प्लिफाय करते हैं DNA की मात्रा को बढ़ाते हैं या जीन की कई कौपीज निर्मित करते हैं सही बात तो आप क्या कर रहे हो DNA की मात्रा को बढ़ा रहे हो या जीन की कई कौपीज बना रहे हो अब DNA की मात्रा को बढ़ाना है या जीन की कई सारी कौपीज बनानी है मतलब करना तो क्या है प्रती गृती करन करना तो क्या है प्रती कृती करन और ये प्रती कृती करन किस अवस्था में हो रहा है पात्रे अवस्था में तो इसे क्या कहते हैं पात्रे प्रती कृती करन या इसे हम कहते हैं इन वीट्रो रेप्लिकेशन है ना भई PCR को हम और किस नाम से जान सकते हैं बच्चों पात्रे प्रतिकृतिकरन या इन वीट्रो रेप्लिकेशन पात्रे अवस्था में प्रतिकृतिकरन के माध्यम से DNA की मात्रा को बढ़ाया जाता है या जीन की कई सारी कौपीज का निर्मान किया जाता है सही बात अब PCR के बारे में दो चीज़े पढ़ेंगे एक तो इसकी क्रियाविधी देखेंगे और क्रियाविधी के बाद इसका अनुप्रयोग देखेंगे कहां कहां इसको यूज़ किया जाता है सर, रीकॉंबिनेट डियने को भी मल्टीपल कर सकते हैं क्या PCR से कर सकते हो बेटा प्रशान जी ने पूछा है एपेंड ओफ ट्यूब और टेस्ट चूब में क्या डिफरेंस है बहुत है बेटा, टेस्ट चूब गलास से बनी होती एपेंड ओफ प्लास्टिक से बनी होती है पर छोटी सी होती है, एपिंड ओफ बहुत छोटी होती है, माइक्रो मिलिमीटर्स में काम होता है उसमें, ठीक है, अब आजाओ बई, अब सुन लो, आपन क्या करने वाले हैं, यहाँ पर मैं PCR के पद समझ रहा हूँ, ठीक है, आपको मालूम होगा, PCR के पद में कितने प्रक् ली करन, ठीक है, सुन लेंगे, ध्यान देंगे यहाँ पर, ठीक है वई, यह आपके पास, मान लेते हैं, यह मैंने DNA बनाया, और यह DNA का भाग मुझे आवर्दित करना है, इस DNA भाग का क्या करना है, बच्चों आवर्धन, ठीक है, अब एक चीज याद रखना, मैं अमेशा कहता हूँ, आन्विक जैविकी जो होती है, आन्विक जैविकी का अनुप्रयोग ही हम लो हमारे शरीर में भी प्रतिकृति करन होता है, लेकिन हमारे शरीर के भीतर हाइड्रोजन बंद कौन तोड़ती है, हेली केजेज, हमारे शरीर के भीतर प्रतिकृति करन का प्रारम औराइस थल से होता है, यानि औराइस थल से हाइड्रोजन बंद तूटने लगते हैं, और उ लोड़ सकते हैं तो यहां पर पहला पद ठीक है पहला पद ही क्या है PCR का जिससे हम कहते हैं विक्रती करन विक्रती करन या डी नेचरेशन किस तापमान पर करते हैं 90 से बरानू डिग्री सेंटी ग्रेड वैसे भी यदी आप DNA को उमेश जी एक सेगिन बेटा बीच में मैं एक क्रती करन में अपन क्या कर रहे हैं बच्चों अधिक तापमान 80 डिग्री सेंटी ग्रेड से अधिक अगर आप DNA का उपचार करो तापमान पर तो DNA के हाइडरोजन बंद तूट जाते हैं और DNA एकल रज्युक में परिवर्तित हो जाता है तो यहां पर अपन ने 90 डिग्री स एंटिग्री लिया इस से क्या हो गया आपके पास। हाइडरोजन बंद तूट गए और जैसे ही हाइडरोजन बंद तूटेंगे जैसे ही हाइडरोजन बंद तूडते हैं DNA किसमें परिवर्तित हो जाता है एकल रज्युक में सही बात हाइडरोजन बंद तोड़ दो हाइडरोजन बंद तूड जाएंगे DNA या टेम्पलिट रज्युक एकल रज्युक में परिवर्तित हो जाएंगे क्या किया विकरती करन इस हाई टेंपरेचर पर हाईडरोजन बंध तूड जाते हैं सही बात अब क्या करना है दूसरा बहूली करन करना है मतलब अगर आपको नया रज्युक बनाना है नया रज्युक तभी बनेगा जब पॉलीमरेस काम करेगी और मैंने रेप्लीकेशन से आपको बता रखा है कि हर पॉलीमरेस की एक सीमा या लिमिटेशन या कमी है कि वो रज्युक का प्रारंब नहीं कर सकती तो रज्युक के प्रारंब करने के लिए आपको प्राइमर चाहिए हमारे शरीर में जीवे अवस्था में तो आरेने प्राइमर जुडते हैं लेकिन यहाँ पर प्राइमर जोडना हमारे हाथ में है इसलिए हम प्राइमर डी एने के जोडेंगे तो यहाँ पर दूसरा स्टेप क्या हो गया बच्चों दूसरा स्टेप होता है प्राइमर का जुड़ना या प्राइमर अनीलिंग ये अनीलिंग हम 50 से 55 डिग्री सेंटी ग्रेट के मध्य करते हैं यानि इसमें क्या करेंगे ये रहा 5 से 3 5 से 3 ठीक है भई तो हमने क्या किया भई दो डिएने के प्राइमर कितने दो डिएने प्राइमर अपने टेंपलेट रज्जुक पर जोड़ दिये जोड़ने के लिए तापमान क्या होगा कम और कौन सा तापमान हम क्या लेते हैं 50 से 55 डिग्री सेंटी ग्रेट का तापमान लेंगे सही बात प्राइमर जुड़ गए अब आखरी स्टेप क्या आगया बच्चों यहां ले लूँ आखरी स्टेप आ जाता है बहूली करन ठीक है बहूली करन में हम क्या यूज करते हैं पॉलीमरेजेज डियेने पॉलीमरेज का सहकारक क्या होता है मेगनीशियम देखो भई मेगनीशयम बहुत important है क्योंकि मेगनीशयम कई सारी enzymes का सहकारक है ठीके हाँ बेटा thermosycler से temperature को बढ़ाया या घटाया जा सकता है बिल्कुल सही मैं आपसे कह रहा हूँ जो मेगनीशयम है ना मेगनीशयम बहुत सारी enzymes का सहकारक है याद रखना DNA Polymerases का सहकारक मेगनीशयम है photosynthesis पड़ा उसमें अपने Rubisco और Pep Carboxylase उनका सहकारक भी मेगनीशयम है श्वसन respiration पड़ा था उसमें Pyruvate Dehydrogenase के अंदर भी सहकारक एक कौन सा है मेगनीशयम है तो ये सारे सहकारक hexokines जो enzyme होती है glycolysis के पहले पद में ठीके पहले पद में जो glycolysis की hexokines enzyme होती है उसका सहकारक भी मेगनीशयम होता है तो इन सब enzymes का सहकारक क्या याद में रखना है मेगनीशयम सही बात तो Polymerases और आपको DNTPs DNTPs का प्रयोग करेंगे और आपके पास नए DNA का निर्मान हो जाएगा ठीक है भई तो आपके पास कितने step है भई PCR में तीन कौन-कौन से विक्रती करन जिसमें अपने DNA को एकलरजुक में परिवर्तित किया प्राइमर अनीलिंग जिसमें अपने दो DNA को जोडा और बहुली करन होता है 72 degree centigrade पर जिसमें polymerases और DNTPs के द्वारा नया DNA बना दिया सही बात है अब एक सुन लो एक बहुत important चीज़ जब PCR की खोज जब PCR बनाया गया था ना यूज किया गया था तो उसके प्रारम में तो हम लोग सामान्य DNA polymerases यूज करते थे लेकिन उसमें problem क्या थी कि हर PCR एक चक्र के बाद आपको एक नई DNA polymerases डालनी पड़ती थी नई क्यों डालनी पड़ती थी क्योंकि भई इस अधिक तापमान पर सामान्य polymerase विक्रती करत हो जाती थी भई polymerase भी तो protein है और protein अधिक तापमान पर विक्रती करत हो जाता है तो धीरे धीरे ये जरूरत पड़ी कि PCR में एक ऐसी enzyme की जरूरत है जो अधिक ताप पर स्थाई रहे और अधिक ताप पर स्थाई कौन से जिवानू रहते हैं आर की जिवानू कौन से आर की जिवानू थर्मो एसिडो फाइल तो एक आर की जिवानू देखा गया भई thermos equeticus और उससे एक polymerase enzyme निकाली गई कौन सी भई टैक polymerase तो बिलकुल सही PCR में विशिष्ट polymerase enzyme का प्रयोग किया जाता है कौन सी विशिष polymerase enzyme का प्रयोग बच्चों टैक polymerase का इसका नाम ही टैक polymerase क्यों है क्योंकि ये एक आर की जिवानू से प्राप्त होती है जिसका नाम है thermos equeticus किस से प्राप्त होती है आर की जिवानू thermos equeticus और इसका विशिष लक्षन ये है कि ये अधिक तापमान पर भी स्थाई रहती है एक कहते हैं 120 degree centigrade तक इस तापमान तक इस enzyme को कोई फरक नहीं पड़ता तो PCR में विशेश enzyme कौन सी यूज की जाती है टैक polymerase क्या लक्षन याद रखना है ताप्स्थाई enzyme है और किस आरकी जिवानू से प्राप्थ होती है thermos equiticus सही बात अब देखो फिर आता है यहाँ पर PCR का अनूप्रयोग ठीक है PCR का use हम कहां कहां करते हैं या PCR की application बहुत important है PCR का जो अनूप्रयोग या application है वो दो जगे यूज किया जाता है दो यूज कहां कहां यूज किया जाता है पहला तो किया जाता है आन्विक निदान में आन्विक निदान या जिसे हम कहते हैं molecular diagnosis रोगों की जाच करने को क्या कहते हैं निदान कहते हैं बिलकुल सही सर कौन सी प्रॉबलम है बेटा आपको पूजा दूदी जी क्या बोला आपने बेटा अब आन्विक निदान या molecular diagnosis में ध्यान देंगे बेटा क्या बोल रहा हूं रोगों की जाच करने को हम क्या कहते हैं निदान अब सर long target DNA को isolated करने के लिए PFU अरे बाप रहे उमेज जी बिलकुल सही ठीके long target DNA को isolate नहीं बेटा उसका बहुली करन करने के लिए PFU polymerase यूज़ करेंगे उमेज जी बिलकुल सही उमेज जी लेकिन इतना नहीं पता बेटा आपन ये PFU की खासियत ये होती है बेटा इसमें proof reading होती है तो लंबे DNA का बहुली करन कर सकते हैं बिलकुल सही उमेज जी बट नीट के लिए ज़रूरी नहीं है बेटा याद रखना ठीके अब सुन लो प्रोब क्या है पूजा जी आगे आएगा बेटा अब भी जब मैं जैव प्रोध्योगी की के अनुप्रयोग बताऊंगा ना बेटा जब मैं DNA fingerprinting का concept बताऊंगा उसमें प्रोब बताऊंगा है ना पूजा जी वो अनुप्रयोग में आएगा ये सिध्धान्त वाला chapter है आज सिध्धान्त वाला chapter खतम हो जाएगा अनुप्रयोग जब हम चालू करेंगे उसमें प्रोब्स के बारे में बताऊंगा ठीक है चलो सुन लो अब आन्विक निदान का मतलब है रोगों की जाच प्रारंभिक अवस्था में ही हो जाना सामानने तरीका क्या होता है रोगों की जाच करने का कि जब रोग के लक्षन आ जाते हैं सिम्टम्स आ जाते हैं तब अपन रोगों की जाच करते हैं जब तक उसमें लक्षन आ जाते हैं तब तक रोग जनक की सांदरता कई गुना बढ़ जाती है तो अगर आपको प्रारंबिक अवस्था में ही जाच करनी हो रोगों का परिक्षन करना हो जब रोग जनक की सांद्रता ही कम हो तो उसके लिए क्या करते हैं? उसके लिए हम आणविक निदान या PCR का प्रयोग करते हैं अब PCR के आणविक निदान में दो याद रखना है दो क्या याद रखना है? एक तो आपको HIV आशंकित व्यक्तियों में ठीक है? HIV आशंकित मरीज या Cancer आशंकित पेशेंट्स याद रखना PCR का प्रयोग किन रोग जो की जाँच में किया जाता है? Cancer आशंकित पेशेंट्स में और HIV आशंकित मरीजों में PCR क्या होता है? आजकल हर अस्पताल में होता है और हर रोग की जाँच PCR के माध्यम से होती है अब होता क्या है? कि भई देखो जिवानू में तो DNA होता है तो जिवानू के जो रोग होते हैं उसके लिए सामान्य PCR का यूज़ करते है लेकिन अगर आपको कोई विशानू वाला रोग है विशानू रोग की जाँच करनी हो तो उसके लिए हम कौन सा PCR यूज़ करते हैं? RT-PCR भई RT-PCR का मतलब क्या है भई? सुनो विशानू में आनुवानशिक पदार्थ क्या होता है? RNA तो विशानू में RNA वानुवानशिक पदार्थ RNA होता है तो RNA से क्या बनाना पड़ता है? DNA और फिर DNA का आवर्धन करना होता है तो ऐसे PCR को कहते हैं RT-PCR यहां पर RT का मतलब ही क्या है reverse transcriptase तो पहले RNA से DNA बनाया जाता है फिर उसका आवर्धन करता है ठीक है भई अब आन्विक निदान पहला हो गया दूसरा दूसरा आपको अनुप्रयोग पता होना चाहिए कि ये जो है वो DNA fingerprinting की समवेदन शीलता को बढ़ा देता है ठीक है भई तो PCR के दो अनुप्रयोग है दूसरा अनुप्रयोग है कि ये DNA fingerprinting की समवेदन शीलता को बढ़ाता है ये कैसे पढ़ते हैं भई अभी जब आपन आगे DNA fingerprinting पढ़ेंगे तो क्या होता है DNA fingerprinting में, forensics में यूज करते हैं तो forensics मतलब जहां पर कोई crime हुआ है ठीक है ना? तो जहां पर कोई crime हुआ है वहां पर आपको बाल के hair follicles मिलते हैं hair follicles या आपको रुधीर blood sample मिलता है पड़ वो इतना कम मात्रा में उसमें DNA होता है कि उसका अध्यन नहीं कर सकते तो आप क्या करते हो उस DNA को आवर्धित करते हो DNA को आवर्धित करते हो किस प्रक्रिया के द्वारा PCR के द्वारा तो PCR के द्वारा आप DNA को आवर्धित करते हो इसलिए ये प्रक्रिया किसकी समवेदन शीलता को बढ़ाने में काम करती है DNA Finger Printing ठीक है बच्चों तो दो मुख्या अनू प्रयोग किसके हैं PCR के, एक आणविक निदान हो गया और दूसरा DNA Finger Printing की समवेदन शीलता को बढ़ा देना ठीक है, GC Rich DNA के लिए High Temperatures चाहिए, उमेज जी बिल्कुल सही G और C के मद्यद तीन Hydrogen बंद होते हैं बेटा A और T के मद्यद दो Hydrogen बंद होते हैं तो जिस DNA में GC समू जादा होगा, उसमें Hydrogen बंद जादा होंगे इसलिए उसको तोड़ने के लिए और अधिक तापमान चाहिएगा सही बात निमे ठीक है, अच्छा, एक सवाल करें बई एक बार आजाओ तो मैंने कहा, एक DNA अनू है एक DNA अनू को 10 PCR चक्र करवाया गया ठीक है, करें तो बई एक DNA अनू को 10 PCR चक्र करवाये गए तो कितने गुना एम्प्लिफिकेशन होगा लगभग 10 गुना लगभग 100 गुना लगभग 1000 गुना या लगभग ठीक है भई, चलो सुन लो अब एक बार PCR मैंने प्वेशन दे दिया कितने गुना तक आवर्धन करना है तो अगर एक दस एक DNA अनू है एक DNA अनू को 10 PCR चक्र किये गए यदि एक DNA के 10 PCR चक्र किये गए तो कितने गुना तक आवर्धन होगा बताओ तो जवाब लगभग 10 गुना 100 गुना, 1000 गुना या 10,000 गुना एक जवाब आया सचिन जी का D D, D, उमेश जी सुरेश जी, सुरेश जी बहुत बढ़िया उमेश जी बहुत बढ़िया पूजा जी साई शिवम जी साई नवजोच सिंग सिद्धू अवित तिरी बिलकुल साई नीलम जी साई, एमन जी साई जवाब इसका क्या है ठीक है भई, लगभग कितने गुना 1000 गुना जिनोंने जवाब साई दिया है बहुर अच्छी बात है जो गलती कर रहे हैं सुन लो PCR का मतलब है करना तो प्रतिकृति करन है यदि प्रतिकृति करन करना है तो प्रतिकृति करन में क्या होता है बच्चों एक DNA से दो DNA बनते हैं दो से चार बनते हैं चार से आठ बनते हैं आठ से सोला बनते हैं सोला से बतिस बनते हैं ऐसा ही होता है एक से दो, दो से चार, चार से आठ, आठ से सोला तो क्या सूत्र काम करता है भई टू की पावर एन जिसमें एन क्या होता है कितना प्रतीकृतिकरन हुआ है तो दस PCR का मतलब है भई दस प्रतीकृतिकरन हुआ दो की पावर दस होती है एक हजार चोबीस यानि कितने गुना हो गया भई हजार गुना इसलिए तो अगर मतलब दस की पावर तीन, दो की पावर बीस ले जाओगे तो दस की पावर छे, दो की पावर तीस पीसी आर चक्र करोगे तो दस की पावर नौ, दस की पावर नौ का मतलब होता है billion गुना है ना 20 चक्र का मतलब होता है 10 की power 6 10 लाक 10 लाक को क्या कहते हो 1 million है ना तो 10 PCR चक्र में कितना आवर्दन होता है 10 की power 3 20 PCR चक्र में कितना आवर्दन होता है 10 की power 6 और 30 PCR चक्र में कितना आवर्दन होता है 10 की power 9 सही बात तो आंसर क्या आ गया एक हजार गुना क्लियर है बिलकुल चीज बच्चों ठीक है बिलकुल स्लियर PCR वाला सिस्टम चले आगे ठीक है बई तो अपन ने क्या देख लिया बच्चों मतलब बाइल जी या जैव प्रोध्योगी की के जो सिधान्त है उसमें अपन ने सारी चीज़े देख ली है ठीक है बच्चों अब अपन देखेंगे जैव प्रोध्योगी की के अनूप्रयोग ठीक है किसकी बात करेंगे बेटा जैव प्रोध्योगी की के अनूप्रयोग और वो अनूप्रयोग अपन सबसे पहले देखते हैं जैव प्रद्योगी की के अनूप्रयोग किसमें देखेंगे क्रिशी या एग्री कल्चर में यहां पर GM प्लांट्स या ट्रांसजेनिक प्लांट्स देखो समझ लो हाँ, दो चीजे मैं समझा रहा हूँ, उसमें बहुत प्रब्लम होती है, सुन लेना क्या है एक तो होता है अपने पास GMO इसे हम कहते हैं, जेनेटिकली मौडिफाइड और्गैनिजम्स और एक हम टर्म यूज करते हैं ट्रांसजेनिक और्गैनिजम्स ठीक है, थोड़ा सा ही फरक होता है सुन लेना क्या कह रहा हूँ सुन लो पहला GMO का मतलब ही क्या है जेनेटिकली मौडिफाइड और्गैनिजम्स है ना, अब जेनेटिकली मौडिफाइड और्गैनिजम्स का सरलसा मतलब है कोई भी ऐसा जीव या और्गैनिजम जिसके DNA के साथ छेड चाड की गई हो कोई भी ऐसा और्गैनिजम्स जिसमें DNA के साथ छेड चाड की गई हो, उसके DNA करम को परिवर्तित किया गया हो कोई नया DNA निवेशित किया गया हो कोई DNA भाग को हटा दिया गया हो, उत परिवर्तित कर दिया गया हो उन सभी जीवों या और्गैनिजम्स को क्या कहते हैं GMO बाबुलाल जी आपने पुछा है RFLP बेटा DNA फिंगर प्रिंटिंग बताऊंगा ना DNA फिंगर प्रिंटिंग में RFLP बताऊंगा ठीक है अब इदर सुन लो तो ऐसे सभी और्गैनिजम्स ऐसे सभी और्गैनिजम्स या जीव जिसमें DNA के साथ छेड़ चाड़ की गई हो काटा गया हो जोडा गया हो नया निवेशित किया गया हो करम में बदलाव किया गया हो ऐसे जीवों को क्या कहेंगे GMO ठीक अब उसके बाद कोई भी बाहिय जीन याद रखना है यदि कोई भी बाहिय जीन है तो हम बाहिय जीन को क्या कहते है ट्रांस जीन है ना बाहिय जीन को क्या कहेंगे बच्चों ट्रांस जीन कहेंगे और ये जो बाहिय जीन या ट्रांस जीन है उस Transgenic Organism को जिस भी जीव में निवेशित किया गया होगा उन्हें हम क्या कहेंगे Transgenic Organisms सही बात है भई तो मैंने कहा किसी भी बाहिय जीव में भी निवेशित की गई होगी उसे कहेंगे Transgenic Organism उधारन के तोर पे मैंने चुहे की जीन निकाली तो मैंने चुहे से जीन निकाली अब वो जीन हो गई बाहिय जीन और उस चुहे की जीन को मैंने घोडे में डाल दिया तो घोडा क्या बन गया चुहा नहीं बना हाँ घोडा क्या बन गया ट्रांसजेनिक घोड़ा सही बात तो कोई भी बाहिय जीन है वो ट्रांसजीन है और उस बाहिय जीन को मैं जिस भी जीव में निवेशित करूँगा तो उसे क्या कहेंगे ट्रांसजेनिक और्गैनिजम्स ठीक है भई पक्का क्लियर है चलें आगे तो अब अपन जो है सबसे पहले सबसे पहले यहाँ पर किसकी बात करेंगे ट्रांसजेनिक पादपों की या जी एम प्लांट्स की है ना भई ठीक है अब इधर ध्यान देंगे यहाँ पर अपन कौन-कौन से पादप पढ़ेंगे तंबाकू पादप बीटी कॉटन गोल्डन राइस ब्रैसी का नेपस फ्लेवर सेवर और तंबाकू पादप ठीक है सुन लेना मैंने यहाँ पर एक लिस्ट बनाई है ठीक है भई यह एक पूरी लिस्ट बनाई है जो ट्रांस जैने क्या जीम पादपो की है यह छे ही याद रखने है उसके अलावा नहीं पूजा जी आपने पूछा कि continuous culture system क्या होता है देखो पूजा जी एक चीज है मैं continuous देखो तीन तरह के culture system होते हैं बेटा batch system होता है fed batch होता है continuous culture system होता है continuous culture system में जब अपन सरवाधिक समय वृद्धी अवस्था में निकाले तो जब आप नियमित अंतराल से पोशक पदार्थों को भीतर डालते रहोगे और नियमित अंतराल से अपशिश पदार्थों को निश्कासित करते रहते हो तो ऐसे खुले तंत्र या खुले समवर्धन माध्यम को continuous culture system कहते हैं ठीक है बच्चों अब पूजा जी आप एक चीज़ समझे लिए बेटा ये crash course वाली क्लासे हैं है ना crash course में अपन को ज्यादा से ज्यादा यानि कम से कम दिनों में ज्यादा से ज्यादा syllabus की का solve करना है हमारे पास पूरा वर्ष वाला जो system है ना बेटा पूरे साल भर में जिसमें अपन एक topic में 10 से 12 classes लगाते हैं वो अभी संबव है नहीं तो मुझे आपको कम से कम समय में ज्यादा से ज्यादा portion करवाना है तो need से संबंदित जो भी important चीज़ें NCRT में वो मैं आपको करवा रहा हूँ ठीके वई? हाँ दो बार मैंने दो बार तंबाकु पादब लिखा है बिलकुल सही लिखा है क्यों लिखा है दो बार? क्योंकि दो तंबाकु पादब है ठीके? मनोजी मैं golden rice की पैचान में आपको बता रहा हूँ पहुचा ही नहीं मैं golden rice पे आप पहले ही पूछ रहे हो थोड़ा सा धेरे रखिए यार मैं पहुच तू जा हूँ उस पर ठीक है अब सुन लो दो इसलिए बता रहा हूँ सुन लो क्योंकि एक NCRT में है एक NCRT में नहीं है पहला transgenic padap ठीक है भई पहला transgenic padap जो है वो कौन सा था तंबाकू पादप पहला transgenic padap कौन सा था पहला transgenic padap था तंबाकू पादप था पहला transgenic padap तंबाकू पादप है इसमें किसकी एक हर्भी साइड प्रतिरोधक जीन निवेशित कर रखी है है ना तो एक हर्भी साइड प्रतिरोधक जीन कौन से हर्भी साइड ग्लाइको फॉसेट तो ग्लाइको फॉसेट एक खर्पतवार नाशी है वो खर्पतवार नाशी यानि हर्भी साइड प्रतिरोधक जीन को आपने किसमे निवेशित कर रखा है इस तंबाकू पादप में और ये पहला ट्रांसजेनिक पादप था तो question आएगा कि पहला ट्रांसजेनिक पादप पहला ट्रांसजेनिक पादप कौन सा था तंबाकू पादप उसमें कौन सी जीन निवेशित की गई थी खर्पतवार के प्रती रोधक यानि हर्बी साइड प्रती रोधक जीन जिसका नाम क्या था ग्लाइको फॉसेड इसका मतलब जो पहला ट्रांसजेनिक प्लांट है ना ये तंबाकू ये कैसा पादप है ये हर्बी साइड प्रती रोधक पादप है कैसा पादप है बहुत ये question आप ही रखा है नीट में लेकिन ये NCRT में नहीं दे रखा है तो पहला transgenic पादप तंबाकू पादप है जिसमें herbicide प्रतिरोधक जीन निवेशित थी ये वाला जो तंबाकू पादप है ये NCRT में है ये पीड़क प्रतिरोधक है है ना पीड़क प्रतिरोधक मतलब एक नेमेटोड होता है ना जो जड़ो को संक्रमित करता है मिलेडो गाइन इन कॉगनेशिया वो पीड़क प्रतिरोधक पादप कौन सा है तंबाकू इसलिए मैंने दो अलग अलग तंबाकू पादप लिखें हैं पहला ट्रांसजेनिक पादप हो गया जो हर्बी साइड रेजिस्टेंट है और ये तंबाकू पादप जो पीड़क प्रतिरोधक है सही बात तो तंबाकू पादप पहला देख लिया दूसरा किसकी बात करें बीटी कॉटन की आओ तो अब ये आपको मालूम ही है BT cotton या BT का पास अब ये आपको मालूम ही है इसलिए अब यहाँ पर जो BT है ठीक है यहाँ पर BT का तातपर्य क्या है किस जिवानू से BT है Bacillus thuringiensis है ना भई BT यानि कौन से जिवानू का नाम है Bacillus thuringiensis सही बात ये जो जिवानू है हमको पता है ये जिवानू एक कीट नाशक प्रोटीन का निर्मान करता है ये एक प्रकार का एंडो टॉक्सिन है है ना ये किसका निर्मान करता है बच्चों एक कीट नाशक प्रोटीन का निर्मान करता है ठीक है अब ठीक है आप सुन लो ये जो जिवानू है bacillus thuringiensis ये जिवानू एक कीट नाशक प्रोटीन का निर्मान करता है जो कीटों के कीटों के मध्य आथ यानि कहां पर जाकर बच्चों मध्य आथ यानि मिडगट में जाकर मिडगट में जाकर कैसा pH मिलता है जब इसको शारिय पिएच मिलता है तो शारिय पिएच पर सक्रिय होता है सक्रिय होने पर ये उनकी उपकला कोशिकाओं में छेद उत्पन करता है जिससे कीट मर जाते है सबको पता है ये चीज मैंने शौट में लिख दिया है जिवानू का नाम उस कीट नाशक प्रोटीन एंडो टॉक्सिन है कीटों के मध्याथ में काम करता है और शारिय पी-एच पर सक्रिय होता है सही बात अब ये जो कीट नाशक प्रोटीन है इस कीट नाशक प्रोटीन को कौन सी जीन कोड करती है बिलकुल सही क्राई जीन है ना अलग-अलग प्रकार की क्राई जीन होती है अलग-अलग प्रकार के कीट नाशक प्रोटीन बनाती है जो अलग-अलग कीटों के लिए काम करता है मतलब क्राई जीन और उसका जो विशाक प्रोटीन है ये कीट समू विशिष्ट होता है है ना NCRT में क्या दे रखा है भई क्राए 1 AB ये किसके विरोधी होता है बताओ तो और क्राए 2 AB और क्राए 1 AC बताना तो भई पहला और दूसरा बताना तो क्राए 1 AB जो है क्राए 1 AB किसके लिए विशिष्ट होगा और क्राए 2 AB और 1 AC किसके लिए विशिष्ट होंगे बताना तो भई बताओ तो क्राए 1 AB किसके लिए होगा कौन बोरर के लिए मक्के और ये कौटन बोल वर्म्स के लिए है ना भई ध्यान रखना ये इंपोर्टेंट है बिलकुल सही इसका मतलब हर क्राय जीन और उसका जो कीट नाशक प्रोटीन होता है वो कीट समू के लिए विशिष्ट होगा याद रखना तो अगर आपको कौन बोरर के प्रतिरोधक पादप बनाना है तो कौन सी जीन लेनी पड़ेगी क्राय 1AB और अगर बोल वर्म के विरुद आपको प्रतिरोधकता चाहिए तो क्राय 2AB और क्राय 1AC सही बात तो जिवानों की वो क्राय जीन को आप प्रिथक करोगे एग्रो बेक्टिरियम टुमी फेशन्स के टी आई प्लास्मिड से जोडोगे और उसको कपास पादप में निवेशित कर दोगे तो बीटी कॉटन किस तरह का पादप हो गया? कीट प्रती रोधक याद रखना ये हर पादपों का लक्षन आपको ध्यान में रखना है हर पादपों का लक्षन कैसे? बीटी कॉटन कैसा हो गया वई? कीट प्रती रोधक हो गया और पहला ठीक है तंबाकू पादप कैसा था? हर्बी साइड प्रती रोधक था सही बात अब ये गोल्डन राइस गोल्डन राइस कैसा पादब होता है भई पोशक धनी ये किसमे धनी होता है विटामिन ए और विटामिन ए के साथ आयरन है ना भई तो आपके पास तंबाकू पादब जो पहला था वो हर्बी साइड प्रती रोधक था जो बीटी कॉटन है वो कीट प्रती रोधक है और जो गोल्डन राइस या सुनेरे चावल है पीले रंके होते हैं ये पोशक धनी होते हैं पीला रंक किस कारण आता है क्योंकि इनमें प्रचूर मात्रा किस की होगी विटामिन ए और आइरन की सही बात बच्चों तो अपनने तंबाकू पादब बीटी कॉटन और गोल्डन राइस देख लिए आग ये के ये तीनों जो ट्रांजेनिक पादब है ये अपन कल या नेक्स वाली क्लास में देखेंगे बेटा उमेजी लेपिड आप टेरन्स लेपिड आप टेरन्स, कोईल आप टेरन्स और डिप टेरन्स ये कीटो के गण या ओर्डर है और उसमें याद रखना सबसे बड़ा गणी ओर्डर कीटो का कौन सा होता है डिप टेरंस जिसमें मक्हियां और मच्छर शामिल होते हैं ठीके तो आशा करता हूँ आपको क्लियर होगा कल पढ़ेंगे बेटा अपन हेमन जी आरेने अंतरशेप या आरेने इंटरफेरेंस की क्रियाविधी कल हम देखेंगे ठीके बच्छों चलो धन्यवाद